हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग एप्लीकेशन लिखना सीखेंगे, ठीक है। एप्लीकेशन ये पाँच मार्क्स का पूछा जाता है इंग्लिश में, जो कि बहुत ही नंबर उठाने का बहुत ही अच्छा तरीका होता है, ठीक है। आज हम इंग्लिश में एप्लीकेशन लिखेंगे, ठीक है, जो कि बहुत ही आसान है, ऐसा किसी भी जगह नहीं बताया जाता है, ठीक है। तो चलते हैं, क्वेश्चन कैसे देगा वो जानते हैं, ठीक है। आपको क्वेश्चन मिलेगा write an application to your principal, ठीक है। हम लोग प्रिंसिपल के पास सीख रहे हैं, ठीक है, लिखने के लिए। Write an application to your principal requesting him arrange a sent up exam before your annual examination, ठीक है। आपको जब आप ट्वेल्थ में है ना अभी, उससे पहले आपका एक सेंट अप एग्जाम होता है, ठीक है, वो आप पर पूछेगा ये, ठीक है। आप इसी पर बदल भी सकता है, लेकिन आपको घबराना नहीं है, ठीक है, इसी पर ही बनाना है, ठीक है, वर्ड चेंज करके, ठीक है। देखिए, write an application to your principal requesting him arrange a sent up exam before your annual examination, ठीक है। तो इसको कैसे बनाएँगे एप्लीकेशन को, तो ये देखिए बेसिक है, ठीक है। टू, ये टू द प्रिंसिपल, ठीक है। ये जब भी आपको को पूछेगा एप्लीकेशन लिखने के लिए प्रिंसिपल के पास, ठीक है, टू द प्रिंसिपल, ठीक है, ये सब में कॉमन रहता है, ठीक, ठीक है। To the principal, to the principal लिखने के बाद आप अपने कॉलेज, जिस कॉलेज से हैं उस कॉलेज का नाम लिख देंगे, ठीक है। हम हैं, मैं हूँ जैसे कि R plus two high school Chandpura से, ठीक है, तो मैं यहाँ पर R plus two high school Chandpura लिख दिया हूँ, ठीक है। आप भी इस जगह आप जिस कॉलेज से हैं उस कॉलेज का नाम लिख दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर सब्जेक्ट किसके बारे में लिखने के लिए कह रहा है, तो देखिए ये आपको क्वेश्चन से ही मिलेगा, ठीक है। देखिए सब्जेक्ट हमारा क्या कह रहा है, write an application to your principal requesting him arrange a setup exam, ठीक है। हमको लिखने के रहा है सेटअप एग्जाम के बारे में, ठीक है। तो हमारा क्या सब्जेक्ट बन जाएगा, arrange a sent up exam, ठीक है। देखिए यहाँ पर से arrange a sent up exam, ये हमारा सब्जेक्ट बन गया, ठीक है। अब किसके द्वारा हम प्रिंसिपल के पास ये लेटर देंगे, एप्लीकेशन देंगे, ठीक है, तो थ्रू, ठीक है, थ्रू किसके द्वारा हम इस एप्लीकेशन को प्रिंसिपल को देंगे, ठीक है, तो क्लास टीचर के द्वारा, ठीक है, हम अपने क्लास टीचर के द्वारा प्रिंसिपल को एप्लीकेशन दे सकते हैं, ठीक है। इसलिए थ्रू में लिखा जाएगा द क्लास टीचर, ठीक है।
यहाँ तक सभी कॉमन है, किसी भी प्रकार का पूछेगा एप्लीकेशन लिखने के लिए प्रिंसिपल के पास तो ये सब कॉमन रहता है, ठीक है। ये पूरा यहाँ तक सभी में लिखाएगा, ठीक है। अब देखिए आगे, उसके बाद लिखना है आपको सर, ठीक है, sir most humbly and requestfully, ठीक है, most humbly and requestfully I want to say that, ठीक है। यहाँ तक, यहाँ से लेकर, ठीक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है, यहाँ से लेकर most humbly and requestfully I want to say that, यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको कॉमन लेना है, ठीक है। जब भी आपको लिखना है तो यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है। उसके बाद देखिए, उसके बाद कैसे लिखा जाता है, ठीक है। अब आपको मन से किसके द्वारा, हम लोगों के द्वारा न सेंटअप एग्जाम दिया जाता है, ठीक है, तो उसी जगह वही लिखना है, ठीक है। हम लोगों के द्वारा तो we want to arrange a sent up exam, ठीक है। अब यहाँ पर यहाँ तक लिख देने, ये यहाँ तक कॉमन रहेगा, और यहाँ तक लिख देने के बाद आपको सब्जेक्ट, ये हमारा सब्जेक्ट है, इसको लेकर यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। We want, we want to arrange a sent up exam, ठीक है। हम भी क्या लिखे हैं सब्जेक्ट में, arrange a sent up exam, ठीक है। तो यहाँ पर सब्जेक्ट हम लिख दिए arrange a sent up exam, ठीक है। यहाँ तक भी आपको कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। और किस कहाँ होगा ये, स्कूल में, ठीक है, इन आवर एनुअल एग्जामिनेशन, ठीक है। ये तो आपको लिखना ही पड़ेगा, ठीक है, इन आवर एनुअल एग्जामिनेशन पूछ रहा है ना, देखिए योर एनुअल एग्जामिनेशन, ठीक है। ये सब भी यहाँ तक आपको कॉमन ही रहता है, ठीक है। सिर्फ यहाँ पर सब्जेक्ट लिख देना होता है, ठीक है। अब देखो क्या करना पड़ता है, ठीक है। आपको सब्जेक्ट बदल देगा, ठीक है, आपको सब्जेक्ट बदल के दूसरा दे देगा, ठीक है। तो उस सबको चेंज नहीं करना है, ठीक है। सब्जेक्ट इस यहाँ पर लिख दे, जो सब्जेक्ट आपका बनेगा वो सब्जेक्ट आप इस जगह पर लिख दीजिएगा। इसके बाद ये सब वैसे ही रहेगा, ठीक है। और ये most humbly and requestfully I want to say that, ये भी ऐसे ही रहेगा, सिर्फ सब्जेक्ट चेंज होगा और यहाँ पर वो सब्जेक्ट जो यहाँ पर सब्जेक्ट बनेगा वो भी यहाँ पर लिख देना है, ठीक है, इन आवर एनुअल एग्जामिनेशन, ठीक है। जिसके बारे में कहा जाएगा वो आपको लिख देना है, ठीक है।
अब इसके बाद देखो क्या लिखना है, देयर फोर, ठीक है, देयर फोर ये हटा के थोड़ा सा होगा देयर और फोर, ठीक है, देयर फोर योर परमिशन, ठीक है, हम लोग परमिशन मांग रहे हैं प्रिंसिपल से, ठीक है, therefore your permission, therefore your permission, यहाँ पर डबल लिखा गया है, एक ही होगा, therefore your permission is necessary, ठीक है, हम उनसे विनती कर रहे हैं, ठीक है, therefore your permission is necessary, ठीक है, please grant us to arrange a sent up exam, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर भी सब्जेक्ट ही आएगा, ठीक है, यहाँ से लेकर आपको यहाँ तक, ठीक है, नेसेसरी तक, ठीक है, देयर फोर से लेकर नेसेसरी तक आपका कॉमन रहता है, ठीक है, फिर से आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक लिखाएगा, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक कॉमन रहता है, और यहाँ से सब्जेक्ट, सब्जेक्ट में हम क्या लिखे थे, arrange a sent up exam, ठीक है, तो फिर वही सब्जेक्ट यहाँ पर लिखना है दोबारा, ठीक है, please grant us to arrange a sent up exam, ठीक है, सब्जेक्ट ही हम यहाँ पर भी लिख दिए। अब देखो हम तो यहाँ पर तक लिख दिए। अब देखो sent up exam, we shall be grateful to you, we shall be grateful to you, जैसे हम हिंदी में नहीं लिखते इसकी, इसके लिए मैं आपका सदा आभारी रहूँगा, ठीक वैसे ही we shall be grateful to you, ये भी यहाँ से लेकर यहाँ तक कॉमन रहता है, सभी में लिखाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आ जाता है आपका रोल नंबर, वर्ग क्रमांक, लिखेंगे इंग्लिश में your obedient, O B I D I E N T, obedient, ठीक है, योर ओबीडियंट। अब आपका नाम क्या है, ठीक है, अब अपना यहाँ पर नाम, जैसे कि मेरा नाम है अरमान कुमार, ठीक है, अरमान, ठीक है, अरमान कुमार क्लास यहाँ पर आपको लिख देना है ट्वेल्थ, यहाँ पर रोल नंबर जितना रहेगा रोल नंबर, डेट आप जिस तारीख को लिख रहे हैं वहाँ पर ये डेट दे देना है, ठीक है। बस आज भर लिख लीजिए, यहाँ पर एक बार देख लीजिए फिर से, ऐसे ही आपको लिखना है, ठीक है। स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा, ठीक है। देखिए ऐसे आपको लिखना है, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें, ठीक है, सब्सक्राइब भी कर लेना, ठीक है।